अभी तक चंद्रकांता की कहानी में हमने सुना कि कुमार और राजकुमारी का मिलन तो हो गया, लेकिन हमें अभी तक ये पता नहीं लग पाया कि वन कन्या कौन है और वो कुमार से विवाह क्यों करना चाहती है। अब आगे की कथा सुनते हैं। बयान अठारह। दिन दोपहर से कुछ ज्यादा हो चुका था। उस वक्त तक कुमार ने स्नान पूजा कुछ नहीं की थी। लश्कर में जाकर कुमार राजा सुरेंद्र सिंह और महाराजा जयसिंह से मिले और सिद्धनाथ योगी का संदेशा दिया। दोनों ने पूछा, बाबा जी ने तुमको सबसे पहले क्यों बुलाया था? इसके जवाब में जो कुछ मुनासिब समझा कहकर दोनों अपने अपने डेरे में आए और स्नान पूजा करके भोजन किया। राजा सुरेंद्र सिंह तथा महाराजा जयसिंह एकांत में बैठकर इस बात की सलाह करने लगे कि हम लोग अपने साथ साथ किस किस को खो के अंदर ले चलें। सुरेंद्र, योगी जी ने कहला भेजा है कि उन्हीं लोगों को अपने साथ खो में लाओ जिनके सामने कुमारी आ सके। जयसिंह, हम आप कुमार और तेज सिंह तो जरूर ही चलेंगे, बाकी जिस जिसको आप चाहें ले चलें। सुरेंद्र, बहुत आदमियों को साथ ले चलने की कोई ज़रूरत नहीं, हाँ अय्यारों को जरूर ले चलना चाहिए, क्योंकि इन लोगों से किसी किस्म का पर्दा नहीं रह सकता, बल्कि अय्यारों से पर्दा रखना ही मुनासिब नहीं। जयसिंह, आपका कहना ठीक है, इन अय्यारों के सिवा और कोई इस लायक नहीं जिसे अपने साथ खो में ले चले। बातचीत और राय पक्की करते हुए दिन थोड़ा ही रह गया। सुरेंद्र सिंह ने तेज सिंह को उसी जगह बुलाकर पूछा, यहाँ से चलकर बाबा जी के पास पहुंचने तक राह में कितनी देर लगती है? तेज सिंह ने जवाब दिया, अगर इधर उधर ख्याल न करके सीधे ही चले तो पाँच छह घड़ी में उस बाग तक पहुंचेंगे जिसमें बाबा जी रहते हैं। मगर मेरी राय इस वक्त वहां चलने की नहीं है, क्योंकि दिन बहुत थोड़ा रह गया है और इस खो में बड़े बेढब रास्ते से चलना होगा। अगर अंधेरा हो गया तो एक कदम आगे नहीं चल सकेंगे। कुमारी को देखने के लिए महाराज जयसिंह बहुत घबरा रहे थे, मगर इस वक्त तेज सिंह की राय उनको कबूल करनी ही पड़ी और दूसरे दिन सुबह को खो में चलने की ठहरी। बयान उन्नीस। बहुत सवेरे महाराज जयसिंह, राजा सुरेंद्र सिंह और कुमार अपने सभी अय्यारों को साथ लेकर खो के दरवाजे पर आए। तेज सिंह ने दोनों ताले खोले, जिन्हें देखकर महाराजा जयसिंह और सुरेंद्र सिंह बहुत हैरान हुए। खो के अंदर जाकर देखा तो इन लोगों की और ही कैफियत हो गई। ताज्जुब भरी निगाह से चारों ओर देखते और तारीफ करते थे। घुमाते फिराते कई ताज्जुब की चीजों को दिखाते और कुछ हाल समझाते। सभी को साथ लेकर तेज सिंह उस बाग के दरवाजे पर पहुंचे जिसमें सिद्धनाथ रहते थे। इन लोगों के पहुंचने से पहले ही सिद्धनाथ इस्तकबाल अगवानी के लिए द्वार पर मौजूद थे। तेज सिंह ने महाराज जय सिंह और सुरेंद्र सिंह को उंगली के इशारे से बताकर कहा, देखिए सिद्धनाथ बाबा दरवाजे पर खड़े हैं। दोनों राजा चाहते थे जल्दी से पास पहुंचकर बाबा जी को दंडवत करें, मगर इससे पहले ही बाबा जी ने पुकार कर कहा, खबरदार, मुझे कोई दंडवत ना करना, नहीं तो पछताओगे और मुलाकात भी ना होगी। दोनों इरादा करते रह गए, किसी की मजाल ना हुई कि दंडवत करता। महाराज जयसिंह और राजा सुरेंद्र सिंह भी हैरान थे कि बाबा जी ने दंडवत करने से क्यों रोका। पास पहुंचकर हाथ मिलाना चाहा, मगर बाबा जी ने इसे भी मंजूर ना करके कहा, महाराज मैं इस लायक नहीं, आपका दर्जा मुझसे बहुत बड़ा है। सुरेंद्र, साधुओं से बढ़कर किसी का दर्जा नहीं हो सकता। बाबा जी, आपका कहना बहुत ठीक है, मगर आपको मालूम नहीं कि मैं किस तरह का साधु हूँ। सुरेंद्र, साधु चाहे किसी तरह का हो, पूजने के योग्य है। बाबा जी, किसी तरह का हो, मगर साधु हो तब तो। सुरेंद्र, तो आप कौन हैं? बाबा जी, कोई भी नहीं। जयसिंह, आपकी बातें ऐसी हैं कि कुछ समझ में ही नहीं आती और हर बात ताज्जुब, आश्चर्य, सोच और घबराहट बढ़ाती है। बाबा जी हंसकर, अच्छा आइए इस बाग में चलिए। सभी को अपने साथ लिए सिद्धनाथ बाग के अंदर गए। घड़ी घड़ी बाग की तारीफ करना तथा हर एक गुल, बूटे और पत्तियों की कैफियत लिखना मुझे मंजूर नहीं, क्योंकि इस छोटे से ग्रंथ को शुरू करके इस वक्त तक मुख्तसर ही लिखता चला आया हूँ। इसके सिवा इस खो के बाग कौन बड़े लंबे चौड़े हैं जिनके लिए कई पन्ने कागज के बर्बाद किए जाएं। लेकिन इतना कहना जरूरी है कि इस खो में जितने बाग हैं, चाहे छोटे भी हों, मगर सभी की सजावट अच्छी है और फूलों के सिवा पहाड़ी खुशनुमा पत्तियों की बहार कहीं बड़ी चढ़ी है। महाराजा जय सिंह, राजा सुरेंद्र सिंह, कुमार वीरेंद्र सिंह और उनके अय्यारों को साथ लिए घूमते हुए बाबा जी उसी दीवान खाने में पहुंचे जिसमें कुमारी का दरबार कुमार ने देखा था। बल्कि ऐसा क्यों नहीं कहते, अभी कल ही जिस कमरे में कुमार खास कुमारी चंद्रकांता से मिले थे, जिस तरह की सजावट आज इस दीवान खाने की है, इससे पहले कुमार ने नहीं देखी थी। बीच में एक कीमती गद्दी बिछी हुई थी। बाबा जी ने उसी पर राजा सुरेंद्र सिंह, महाराजा जय सिंह और कुंवर वीरेंद्र सिंह को बिठाकर उनके दोनों तरफ दर्जे बदर्जे अय्यारों को बिठाया और आप भी उन्हीं लोगों के सामने एक मृगशाला पर बैठ गए जो पहले ही बिछी हुई थी। इसके बाद बातचीत होने लगी। बाबा जी महाराज जय सिंह और राजा सुरेंद्र सिंह की तरफ देखकर, आप लोग कुशल से तो हैं?
दोनों राजा, आपकी कृपा से बहुत आनंद है और आज तो आपसे मिलकर बहुत प्रसन्नता हुई। बाबा जी, आप लोगों को यहाँ तक आने में तकलीफ हुई, माफ कीजिएगा। जय सिंह, यहाँ आने के ख्याल ही से हम लोगों की तकलीफ जाती रही। आपकी कृपा ना होती और यहाँ तक आने की नौबत ना पहुँचती तो ना मालूम कब तक कुमारी चंद्रकांता के वियोग का दुख हम लोगों को सहना पड़ता। बाबा जी मुस्कुराकर, अब कुमारी की तलाश में आप लोग तकलीफ ना उठाएंगे। जय सिंह, आशा है कि आज आपकी कृपा से कुमारी को जरूर देखेंगे। बाबा जी, शायद किसी वजह से अगर आज कुमारी को देख ना सके तो कल जरूर आप लोग उससे मिलेंगे। इस वक्त आप लोग स्नान पूजा से छुट्टी पाकर कुछ भोजन कर लें, तब हमारे आपके बीच बातचीत होगी। बाबा जी ने एक लड़की को बुलाकर कहा, हमारे मेहमान लोगों के नहाने का सामान उस बाग में दुरुस्त करो जिसमें बावड़ी है। बाबा जी सभी को लिए उस बाग में गए जिसमें बावड़ी थी। उसी में सभी ने स्नान किया और उत्तर की तरफ वाले दालान में भोजन करने के बाद उस कमरे में बैठे जिसमें कुंवर वीरेंद्र सिंह की आंखें खुली थीं। आज भी वह कमरा वैसा ही सजा हुआ है जैसा पहले दिन कुमार ने देखा था। हाँ, इतना फर्क है कि आज कुमारी चंद्रकांता की तस्वीर उसमें नहीं है। जब सब लोग निश्चिंत होकर बैठ गए तब राजा सुरेंद्र सिंह ने सिद्धनाथ योगी से पूछा, यह खूबसूरत पहाड़ी जिसमें कई छोटे छोटे बाग हैं हमारे ही इलाके में है, मगर आज तक कभी इसे देखने की नौबत नहीं पहुंची। क्या इस बाग से ऊपर ही ऊपर कोई और रास्ता भी बाहर जाने का है? बाबा जी, इसकी राह गुप्त होने के सबब से यहाँ कोई आ नहीं सकता था। हाँ, जिसे इस छोटे से तिलिस्म की कुछ खबर है वह शायद आ सके। एक रास्ता तो इसका वही है जिससे आप आए हैं, दूसरी राह बाहर आने जाने की इस बाग में से है, लेकिन वह उससे भी ज़्यादा छिपी हुई है। सुरेंद्र, आप कब से इस पहाड़ी में रह रहे हैं? बाबा जी, मैं बहुत थोड़े दिनों से इस खो में आया हूँ, सो भी अपनी खुशी से नहीं आया, मालिक के काम से आया हूँ। सुरेंद्र ताज्जुब से, आप किसके नौकर हैं? बाबा जी, ये भी आपको बहुत जल्दी मालूम हो जाएगा। जय सिंह सुरेंद्र सिंह की तरफ इशारा करके, महाराजा की जुबानी मालूम होता है कि ये दिलचस्प पहाड़ी चाहे इनके राज्य में हो, मगर इन्हें इसकी खबर नहीं है और ये जगह भी ऐसी मालूम नहीं होती जिसका कोई मालिक ना हो। आप यहाँ के रहने वाले नहीं हैं, तो इस दिलचस्प पहाड़ी और सुंदर सुंदर मकानों और बागीचों का मालिक कौन है? महाराजा जयसिंह की बात का जवाब अभी सिद्धनाथ बाबा ने नहीं दिया था कि सामने से वन कन्या आती दिखाई पड़ी। दोनों बगल उसके दो सखियां और पीछे पीछे दस पंद्रह लड़कियों की भीड़ भी थी। बाबा जी वन कन्या की तरफ इशारा करके, इस जगह की मालिक यही है। सिद्धनाथ बाबा की बात सुनकर दोनों महाराजा और ऐयार लोग ताज्जुब से वन कन्या की तरफ देखने लगे।
इस वक्त कुंवर वीरेंद्र सिंह और तेज सिंह भी हैरान होकर वन कन्या की तरफ देख रहे थे। सिद्धनाथ की जुबानी ये सुनकर कि इस जगह की मालिक यही है, कुमार और तेज सिंह को पिछली बातें याद आ गईं। कुंवर वीरेंद्र सिंह सिर नीचा करके सोचने लगे कि बेशक कुमारी चंद्रकांता इसी वनकन्या की कैद में है। वो बेचारी तिलिस्म की राह से आकर जब इस खो में फंसी तब इन्होंने कैद कर लिया। तभी तो इस तरह का खत लिखा था कि बिना हमारी मदद के तुम कुमारी चंद्रकांता को नहीं देख सकते। और उस दिन सिद्धनाथ बाबा ने भी यही कहा था कि जब ये चाहेगी तब चंद्रकांता से तुमसे मुलाकात होगी। बेशक कुमारी को इसी ने कैद किया है, हम इसे अपना दोस्त कभी नहीं कह सकते, बल्कि ये तो हमारी दुश्मन है, क्योंकि इसने बेफायदे कुमारी चंद्रकांता को कैद करके तकलीफ में डाला और हम लोगों को परेशान भी किया। मुंह नीचा किए इसी किस्म की बातें सोचते सोचते कुमार को गुस्सा चढ़ाया और उन्होंने सिर उठाकर वन कन्या की तरफ देखा। कुमार के दिल में चंद्रकांता की मोहब्बत चाहे कितनी ही ज्यादा हो, मगर वन कन्या की मोहब्बत भी कम न थी। हाँ, इतना फर्क जरूर था कि जिस वक्त कुमारी चंद्रकांता की याद में मग्न होते थे उस वक्त वन कन्या का ख्याल भी जी में नहीं आता था, मगर सूरत देखने से मोहब्बत की मजबूत फांसें गले में पड़ जाती थी। इस वक्त भी उनकी यही दशा हुई। ये सोचकर कि कुमारी को इसने कैद किया है, एकदम गुस्सा चढ़ाया, मगर कब तक? जब तक जमीन की तरफ देखकर सोचते रहे। जहां सिर उठाकर वन कन्या की तरफ देखा, गुस्सा बिल्कुल जाता रहा, ख्याल ही दूर हो गया। पहले कुछ सोचा था, अब कुछ और सोचने लगे। नहीं नहीं, ये बेचारी हमारी दुश्मन नहीं है। राम राम, न मालूम क्यों ऐसा ख्याल मेरे दिल में आ गया। इससे बढ़कर तो कोई दोस्त दिखाई ही नहीं देता। अगर ये हमारी मदद ना करती तो तिलिस्म का टूटना मुश्किल हो जाता, कुमारी के मिलने की उम्मीद जाती रहती, बल्कि मैं खुद दुश्मनों के हाथों में पड़ जाता। कुमार क्या, सभी के दिल में एकदम ये बात पैदा हुई कि इस बाग और पहाड़ी की मालिक अगर ये है तो इसी ने कुमारी को भी कैद कर रखा होगा। आखिर महाराजा जयसिंह से भी न रहा गया। सिद्धनाथ की तरफ देखकर पूछा, बेचारी चंद्रकांता इस खो में फंसकर इन्हीं की कैद में पड़ गई होगी? बाबा जी, नहीं, जिस वक्त कुमारी चंद्रकांता इस खो में फंसी थी उस वक्त यहाँ का मालिक कोई न था। उसके बाद ये पहाड़ी बाग और मकान इनको मिला है। सिद्धनाथ बाबा की इस दूसरी बात ने और भ्रम में डाल दिया, यहाँ तक कि कुमार का जी घबराने लगा। अगर महाराजा जयसिंह और सुरेंद्र सिंह यहाँ ना होते तो जरूर चिल्ला उठते, मगर नहीं, शर्म ने मुंह बंद कर दिया और गंभीरता से दोनों मोड़ों पर हाथ धरकर नीचे की तरफ दबाया। महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह से न रहा गया। सिद्धनाथ की तरफ देखा और गिड़गिड़ाकर बोले, आप कृपा करके पेचीदी बातों को छोड़ दीजिए और साफ कहिए, ये जो लड़की सामने खड़ी है कौन है? ये पहाड़ी इसे किसने दी और चंद्रकांता कहाँ है? महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह की बात सुनकर बाबा जी मुस्कुराने लगे और वन कन्या की तरफ देखकर इशारे से उसे अपने पास बुलाया। वन कन्या अपनी अगल बगल वाली दोनों सखियों को, जिनमें से एक की पोशाक सुर्ख और दूसरी की सब्ज थी, साथ लेकर सिद्धनाथ के पास आई। बाबा जी ने उसके चेहरे पर से एक झिल्ली जैसी कोई चीज जो तमाम चेहरे के साथ चिपकी हुई थी खींच ली और हाथ पकड़कर महाराज जयसिंह के पैर पर डाल दिया और कहा, लीजिए, यही आपकी चंद्रकांता है। चेहरे की झिल्ली उतर जाने से सभी ने कुमारी चंद्रकांता को पहचान लिया। महाराज जयसिंह पैर से उसका सिर उठाकर देर तक अपनी छाती से लगाए रहे और खुशी से गदगद हो गए। सिद्धनाथ योगी ने उसकी दोनों सखियों के मुंह पर से भी झिल्ली उतार दी। लाल पोशाक वाली चपला और सब्ज पोशाक वाली चंपा साफ पहचानी गई। मारे खुशी के सभी का चेहरा चमक उठा। आज किसी खुशी कभी किसी ने नहीं पाई थी। महाराज जयसिंह के इशारे से कुमारी चंद्रकांता ने राजा सुरेंद्र सिंह के पैर पर सर रखा। उन्होंने उसका सिर उठाकर चूमा। घंटों तक मारे खुशी के सभी की अजब हालत रही। कुंवर वीरेंद्र सिंह की दशा तो लिखनी ही मुश्किल है। अगर सिद्धनाथ योगी इनको पहले ही कुमारी से ना मिलाए रहते तो इस समय इनको शर्म और हया कभी न दबा सकती, जरूर कोई बेअदबी हो जाती। महाराज जयसिंह की तरफ देखकर सिद्धनाथ बाबा बोले, आप कुमारी को हुक्म दीजिए कि अपनी सखियों के साथ घूमे फिरे या दूसरे कमरे में चली जाए, और आप लोग इस पहाड़ी और कुमारी का विचित्र हाल मुझसे कहें। जयसिंह, बहुत दिनों बाद इसकी सूरत देखी है, अब कैसे अपने से अलग करूं, कहीं ऐसा ना हो कि फिर कोई आफत आ जाए और इसे देखना मुश्किल हो जाए। बाबा जी हंसकर, नहीं नहीं, अभी आपसे कभी अलग नहीं हो सकती। जयसिंह, खैर जो हो, इसे मुझसे अलग मत कीजिए और कृपा करके इसका हाल शुरू से कहिए। बाबा जी, अच्छा, जैसी आपकी मर्जी। बयान बीस। महाराज जयसिंह और सुरेंद्र सिंह के पूछने पर सिद्धनाथ बाबा ने इस दिलचस्प पहाड़ी और कुमारी चंद्रकांता का हाल कहना शुरू किया। बाबा जी, मुझे मालूम था कि ये पहाड़ी एक छोटा सा तिलिस्म है और चुनारगढ़ के इलाके में भी कोई तिलिस्म है। जिसके हाथ से वो तिलिस्म टूटेगा उसकी शादी जिसके साथ होगी उसी के दहेज के सामान पर यह तिलिस्म बंधा है और शादी से पहले ही वो लड़की इसकी मालिक होगी। सुरेंद्र, पहले ये बताइए तिलिस्म किसे कहते हैं और वो कैसे बनाया जाता है? बाबा जी, तिलिस्म वही शख्स तैयार कराता है जिसके पास बहुत माल खजाना हो और उसका कोई वारिस ना हो। वो अच्छे अच्छे ज्योतिषी और नजूमियों से दरियाफ्त करता है कि उसके या उसके भाइयों के खानदान में कभी कोई प्रतापी या लायक पैदा होगा या नहीं। आखिर ज्योतिषी या नजूमी इस बात का पता देते हैं कि इतने दिनों के बाद आपके खानदान में एक लड़का प्रतापी होगा, बल्कि उसकी एक जन्म पत्री लिखकर तैयार कर देते हैं। उसी के नाम से खजाना और अच्छी अच्छी कीमती चीज़ों को रखकर उस पर तिलिस्म बांधते हैं। आजकल तो तिलिस्म बांधने का ये कायदा है कि थोड़ा बहुत खजाना रखकर उसकी हिफाजत के लिए दो एक बलि दे देते हैं। वह प्रेत या सांप होकर उसकी हिफाजत करता है और कहे हुए आदमी के सिवा दूसरे को एक पैसा लेने नहीं देता। मगर पहले ये कायदा नहीं था।
पुराने जमाने के राजाओं को जब तिलिस्म बांधने की जरूरत पड़ती थी तो बड़े बड़े ज्योतिषी, नजूमी, वैद्य, कारीगर और तांत्रिक लोग इकट्ठे किए जाते थे। उन्हीं लोगों के कहे मुताबिक तिलिस्म बांधने के लिए जमीन खोदी जाती थी। उसी जमीन के अंदर खजाना रखकर ऊपर तिलिस्मी इमारत बनाई जाती थी। उसमें ज्योतिषी, नजूमी, वैद्य, कारीगर और तांत्रिक लोग अपनी ताकत के मुताबिक उसके छिपाने की बंदिश करते थे, मगर इसके साथ ही उस आदमी के नक्षत्र और ग्रहों का भी ख्याल रखते थे जिसके लिए वो खजाना रखा जाता था। कुंवर वीरेंद्र सिंह ने एक छोटा सा तिलिस्म तोड़ा है। उनकी जुबानी आप वहाँ का हाल सुनिए और हर एक बात को खूब गौर से सोचिए तो आपको मालूम हो जाएगा कि ज्योतिषी, नजूमी, कारीगर और दर्शन शास्त्र के जानने वाले क्या काम कर सकते थे। जयसिंह, खैर इसका हाल कुछ कुछ मालूम हो गया, बाकी कुमार की जुबानी तिलिस्म का हाल सुनने और गौर करने से मालूम हो जाएगा। अब आप इस पहाड़ी और मेरी लड़की का हाल कहिए और ये भी कहिए कि महाराज शिवदत्त इस खो से कैसे निकल भागे और फिर कैसे कैद हो गए। बाबा जी सुनिए, मैं सारा हाल आपसे कहता हूँ। कुमारी चंद्रकांता चुनारगढ़ के तिलिस्म में फंसकर इस खो में आई तो दो दिन तो इस बेचारी ने तकलीफ से काटे। तीसरे रोज खबर लगने पर मैं यहाँ पहुंचा और कुमारी को उस जगह से छुड़ाया जहां वह फंसी हुई थी और जिसको मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। सुरेंद्र, सुनते हैं तिलिस्म तोड़ने में ताकत की भी जरूरत पड़ती है। बाबा जी ये ठीक है, मगर इस तिलिस्म में कुमारी को कुछ भी तकलीफ ना हुई और ना ताकत की जरूरत पड़ी, क्योंकि इसका लगाव उस तिलिस्म से था जिसे कुमार ने तोड़ा है। वह तिलिस्म या उसके कुछ हिस्से अगर ना टूटते तो यह तिलिस्म भी ना खुलता। कुमार सिद्धनाथ की तरफ देखकर, आपने ये तो कहा ही नहीं कि कुमारी के पास किस राह से पहुंचे। हम लोग जब इस खो में आए थे और कुमारी को बेबस देखा था तब बहुत सोचने पर भी कोई तरकीब ऐसी न मिली जिससे कुमारी के पास पहुंचकर इन्हें उस बला से छुड़ाते। बाबा जी, सिर्फ सोचने से तिलिस्म का हाल नहीं मालूम हो सकता है। मैं भी सुन चुका था कि इस खो में कुमारी चंद्रकांता फंसी हुई हैं और आप छुड़ाने की फिक्र कर रहे हैं, मगर कुछ बन नहीं पड़ा। मैं यहाँ पहुंचकर कुमारी को छुड़ा सकता था, लेकिन ये मुझे मंजूर न था। मैं चाहता था कि यहाँ का माल असबाब कुमारी के हाथ लगे। कुमार, आप योगी हैं, योग बल से इस जगह पहुंच सकते हैं, मगर मैं क्या कर सकता था? बाबा जी, आप लोग इस बात को बिल्कुल मत सोचिए कि मैं योगी हूँ। जो काम आदमी के या अय्यारों के किए नहीं हो सकता उसे मैं भी कर नहीं सकता। मैं जिस राह से कुमारी के पास पहुंचा और जो जो किया सो कहता हूँ, सुनिए।
बयान इक्कीस। सिद्धनाथ योगी ने कहा, पहले इस खो का दरवाजा खोलकर मैं इसके अंदर पहुंचा और पहाड़ी के ऊपर के एक दर्रे में बेचारी चंद्रकांता को बेबस पड़े हुए देखा। अपने गुरु से मैं सुन चुका था कि इस खो में कई छोटे छोटे बाग हैं जिनका रास्ता उस चश्मे में से है जो खो में बह रहा है। खो के अंदर आने पर आप लोगों ने उसे जरूर देखा होगा, क्योंकि खो में उस चश्मे की खूबसूरती भी देखने के काबिल है। सिद्धनाथ की इतनी बात सुनकर सभी ने हाँ हूँ कहकर सिर हिलाया। उसके बाद योगी कहने लगे, मैं लंगोटी बांधकर चश्मे में उतर गया और इधर से उधर और उधर से इधर घूमने लगा। यकायक पूरब की तरफ जल के अंदर एक छोटा सा दरवाजा मालूम हुआ। गोता लगाकर उसके अंदर घुसा। आठ दस हाथ तक बराबर जल मिला। इसके बाद धीरे धीरे जल कम होने लगा, यहाँ तक कि कमर तक जल हुआ। उसके बाद मालूम पड़ा कि ये कोई सुरंग है जिसमें चढ़ाई के तौर पर ऊंचे की तरफ मैं चल रहा हूँ। आधा घंटा चलने के बाद मैंने अपने को इस बाग में जिसमें आप बैठे हैं पश्चिम और उत्तर के कोण में पाया और घूमता फिरता इस कमरे में पहुंचा। हाथ से इशारा करके, ये देखिए दीवार में जो अलमारी है, असल में वो अलमारी नहीं दरवाजा है, लात मारने से खुल जाता है। मैंने लात मारकर ये दरवाजा खोला और इसके अंदर घुसा। भीतर बिल्कुल अंधकार था। लगभग दो सौ कदम जाने के बाद दीवार मिली। इसी तरह यहाँ भी लात मारकर दरवाजा खोला और ठीक इसी जगह पहुंचा जहां कुमारी चंद्रकांता और चपला बेबस पड़ी रो रही थी। मेरी बगल ही से एक दूसरा रास्ता उस चुनारगढ़ वाले तिलिस्म को गया था जिसके एक टुकड़े को कुमार ने तोड़ा है। मुझे देखते ही दोनों घबरा गईं। मैंने कहा, तुम लोग डरो मत, मैं तुम दोनों को छुड़ाने आया हूँ। ये कहकर जिस राह से मैं गया था उसी राह से कुमारी चंद्रकांता और चपला को साथ ले इस बाग में लौट आया। इतना हाल, इतनी कैफियत, इतना रास्ता तो मैं जानता था, इससे ज्यादा इस खो का हाल मुझे भी कुछ मालूम न था। कुमारी और चपला को खो से बाहर कर देना या घर पहुंचा देना मेरे लिए कोई बड़ी बात न थी, मगर मुझको ये मंजूर था कि ये छोटा सा तिलिस्म कुमारी के हाथ से टूटे और यहाँ का माल असबाब इनके हाथ लगे। मैं क्या, सभी को इस बात को जानते होंगे और सभी को यकीन होगा कि कुमारी चंद्रकांता को इस कैद से छुड़ाने के लिए ही कुमार चुनारगढ़ वाले तिलिस्म को तोड़ रहे थे। माल खजाने का इनको लालच न था। अगर मैं कुमारी को यहाँ से निकालकर आपके पास पहुंचा देता तो कुमार उस तिलिस्म को तोड़ना बंद कर देते और वहां का खजाना यूं ही रह जाता। मैं आप लोगों की समृद्धि चाहने वाला हूँ। मुझे ये कब मंजूर हो सकता था कि इतना माल बरामद किया जाए और कुमार या कुमारी चंद्रकांता को ना मिले। मैंने अपने मन का हाल कुमारी और चपला से कहा और ये भी कहा कि अगर मेरी बात ना मानोगे तो तुम्हें इसी बाग में छोड़कर चला जाऊंगा।
आखिर लाचार होकर कुमारी ने मेरी बात मंजूर की और कसम खाई कि मेरे कहने के खिलाफ कोई काम न करेगी। मुझे ये तो मालूम ही न था कि यहाँ का माल असबाब कैसे हाथ लगेगा और इस खजाने की ताली कहाँ है, मगर मुझे ये यकीन हो गया कि कुमारी जरूर इस तिलिस्म की मालिक होंगी। मैं इसी फिक्र में दो रोज तक परेशान रहा। इन बगीचों की हालत बिल्कुल ख़राब थी, मगर दो चार फलों के पेड़ ऐसे थे कि हम तीनों ने तकलीफ न पाई। तीसरे दिन पूर्णिमा थी। मैं उस बावड़ी के किनारे बैठा कुछ सोच रहा था। इतने में चपला दौड़ी हुई मेरे पास आई और बोली, जल्दी चलिए, इस बाग में एक ताज्जुब की बात दिखाई पड़ी। मैं सुनते ही खड़ा हुआ और चपला के साथ वहां गया, जहां कुमारी चंद्रकांता पूरब की दीवार तले खड़ी गौर से कुछ देख रही थी। मुझे देखते ही कुमारी ने कहा, बाबा जी देखिए, इस दीवार की जड़ में एक सुराख है जिसमें से सफेद रंग की बड़ी बड़ी चींटियां निकल रही हैं। ये क्या मामला है? मैंने अपने उस्ताद से सुना था कि सफ़ेद चींटियां जहां नजर पड़े समझना कि वहां कोई बड़ा खजाना या खजाने की ताली है। ये ख्याल करके मैंने अपनी कमर से खंजर निकालकर कुमारी के हाथ में दिया और कहा, तुम इस जमीन को खोदो। मेरे कहे मुताबिक कुमारी ने उस जमीन को खोदा। हाथ ही भर के बाद कांच की छोटी सी हांडी निकली जिसका मुंह बंद था। कुमारी के ही हाथ मैंने वो हांडी तोड़वाई। उसके भीतर किसी किस्म का तेल भरा हुआ था जो हांडी टूटते ही बह गया और ताली का एक गुच्छा उसके अंदर से मिला, जिसे पाकर मैं बहुत खुश हुआ। दूसरे दिन कुमारी चंद्रकांता के हाथ में ताली का गुच्छा देकर मैंने कहा, चारों तरफ घूम घूम कर देखो, जहां ताला नजर पड़े इन तालियों में से किसी ताली को लगाकर खोलो। मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। मुख्तसर ही में बयान करके इस बात को मैं ख़त्म करता हूँ। उस गुच्छे में तीस तालियां थीं। कई दिनों में खोज कर हम लोगों ने तीसों ताले खोले। तीन दरवाजे तो ऐसे मिले जिनसे हम लोग ऊपर ऊपर इस तिलिस्म के बाहर हो जाएं। चार बाग और तेईस कोठियां असबाब और खजाने की निकली, जिसमें हर एक किस्म का अमीरी का सामान और बेहद खजाना मौजूद था। जब ऊपर ही ऊपर तिलिस्म से बाहर हो जाने का रास्ता मिला तब मैं अपने घर गया और कई लड़कियां और ज़रूरी चीज़ें कुमारी के वास्ते लेकर फिर यहाँ आया। कई दिनों में यहाँ के सब ताले खोले गए। जब तक यहाँ रहते रहते कुमारी की तबीयत घबरा गई थी। मुझसे कई दफ़ा उन लोगों ने कहा, मैं इस तिलिस्म के बाहर घूमना फिरना चाहती हूँ। बहुत जिद करने पर मैंने इस बात को मंजूर किया। अपनी कारीगरी से इन लोगों की सूरत बदली और दो तीन घोड़े भी ला दिए, जिन पर सवार होकर ये लोग कभी कभी तिलिस्म के बाहर घूमने जाया करती। इस बात की ताकीद कर दी थी कि खुद को छिपाए रहें, जिससे कोई पहचानने ना पाए। इन्होंने भी मेरी बात पूरे तौर पर मानी और जहाँ तक हो सका खुद को छिपाया। इसी बीच धीरे धीरे इन बागों की भी साफ सफाई की गई। कुंवर वीरेंद्र सिंह ने उस तिलिस्म का खजाना हासिल किया और यहाँ का माल असबाब जो कुछ छिपाया था कुमारी को मिल गया। जयसिंह की तरफ देखकर, आज तक ये कुमारी चंद्रकांता मेरी लड़की या मालिक थी, अब आपके हवाले करता हूँ। महाराज शिवदत्त की रानी पर रहम खाकर कुमारी ने दोनों को छोड़ दिया था और इस बात की कसम खिला दी थी कि कुमार से किसी तरह की दुश्मनी ना करेंगे, मगर उस दुष्ट ने ना माना। पुराने साथियों से मुलाकात होने पर बदमाशी पर कमर बांधी और कुमार के पीछे लश्कर की तबाही करने लगा। आखिर लाचार होकर मैंने उसे गिरफ्तार किया और इस खो में उसी ठिकाने पर फिर ला रखा जहां कुमार ने उसे कैद करके डाल दिया था। अब और जो कुछ आपको पूछना हो पूछिए, मैं सब हाल कहकर आप लोगों की शंका मिटाऊंगा। सुरेंद्र सिंह, पूछने की तो बहुत सी बातें थी, मगर इस वक्त इतनी खुशी हुई है कि वे तमाम बातें भूल गया हूँ, क्या कहूँ। खैर फिर किसी वक्त पूछ लूँगा। कुमारी की मदद आपने क्यों की? जयसिंह, हाँ यही सवाल मेरा भी है, क्योंकि आपका हाल जब तक नहीं मालूम होता तबीयत की घबराहट नहीं मिलती। इस पर आप कई दफ़ा कह चुके हैं कि मैं योगी महात्मा नहीं हूँ। ये सुनकर हम लोग और भी घबरा रहे हैं कि अगर आप वे नहीं हैं जो सूरत से जाहिर है तो आप कौन हैं? बाबा जी, खैर ये भी मालूम हो ही जाएगा। जयसिंह कुमारी चंद्रकांता की तरफ देखकर, बेटी क्या तुम भी नहीं जानते कि ये योगी कौन है? चंद्रकांता हाथ जोड़कर, मैं तो सब कुछ जानती हूँ, मगर कहूँ क्यों कर, इन्होंने तो मुझसे सख्त कसम दिलवा दी है, इसलिए मैं कुछ कह नहीं सकती। बाबा जी, आप जल्दी क्यों करते हैं? अभी थोड़ी देर में मेरा हाल भी आपको मालूम हो जाएगा। पहले चलकर उन चीज़ों को तो देखिए जो कुमारी चंद्रकांता को इस तिलिस्म से मिली हैं। जयसिंह, जैसी आपकी मर्जी। बाबा जी उसी वक्त उठ खड़े हुए और सभी को साथ लेकर दूसरे बाग की तरफ चले। आज चंद्रकांता की कहानी को यहीं पर छोड़ देते हैं। आगे जानेंगे कि आखिरकार वो बाबा जी कौन थे, और यही होगा चंद्रकांता की कहानी का आखिरी भाग। तो बने रहिए youtuber mausi ki kahaniyan के साथ और जानिए कौन थे वो बाबा जी। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और लाइक भी जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।